हेलो स्टूडेंट, तो आज हम डिस्कस करेंगे इरेशनल नंबर्स। और जैसा कि हमने आपको लास्ट क्लास में समझाया था कि जो रियल Number होते हैं वे टू टाइप के होते हैं, एक रैशनल और एक इरेशनल Number. तो हम वहीं से शुरू करते हैं। चलिए, जो रियल नंबर्स हैं ये दो टाइप के हैं, एक रैशनल और एक इरेशनल। तो यहाँ पर जो rational Number हैं can be written in form of p upon q, where p and q are coprime integers, ध्यान रहिए इंटीजर्स हैं और कोप्राइम हैं, and q not equal to 0। और यहाँ पर can not be written in form of p upon q, where p and q are integers and q not equal to 0। इसके एग्जाम्पल हमने दिए थे आपको कि सबसे पहले आपका एग्जाम्पल था square root of prime number root two, root three, root five etcetera. और दूसरा था आपका non terminating, non terminating, non repeating decimals one point two zero two zero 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 two zero zero two zero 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 zero, इस तरह से जाएंगे। One point two zero two zero zero two zero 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 two zero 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 zero, इस तरह से आपका बढ़ते चले जाएंगे। आप देखेंगे ना ही तो ये डेसिमल टर्मिनेट हो रहा है और ना ही रिपीट हो रहा है। देखिए टू जीरो टू जीरो होता तो मैं बोलता टू जीरो का बार हो गया, टू जीरो के बाद टू जीरो जीरो आ गया, फिर टू जीरो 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 आ गया, तो इस तरह से ये रिपीट भी नहीं हो रहा है। ये एक डेफिनेट, अ, जो फिक्स Number के साथ टू जीरो के साथ रिपीट होता, two zero two zero two zero, तो मैं टू जीरो का बाहर कर देता। तो यहाँ पर ऐसे Number क्या कहलाएंगे, इरेशनल Number. और जो पाई है, पाई इज इरेशनल। अभी तक आपने पाई को पढ़ा ट्वेंटी टू बाई सेवन, तो उसमें कंफ्यूज नहीं होना। जो ट्वेंटी टू बाई सेवन है that is approximate value of pi. Actually ये नॉन टर्मिनेटिंग और नॉट रिपीटिंग डेसिमल है। तो अभी आप इसमें आगे बढ़ने से पहले एक विशेष चीज़ देखेंगे। एक ग्रीस मैथमेटिशियन था पाइथागोरस, और उसने एक बहुत ही कमाल की थ्योरम दी थी कि यदि कोई ट्रायंगल राइट ट्रायंगल हो तो जैसा कि आप जानते हैं कि 90 डिग्री जो एंगल है, राइट एंगल जो है, ये राइट एंगल के सामने वाली जो साइड होती है क्या होता है वो हाइपोटेनियस, और ये बेस हो गया और ये परपेंडिकुलर। तो इन दोनों का स्क्वायर का सम, यानी बेस का जो स्क्वायर है और जो परपेंडिकुलर का स्क्वायर है, इसका सम करेंगे तो ये हाइपोटेनियस के स्क्वायर के इक्वल होता है। तो यदि आप इसको कॉन्सेप्ट को ध्यान रखेंगे तो ये आपको बहुत हेल्प करेगा रिप्रेजेंट करने के लिए किसी इरेशनल Number को नंबर लाइन पे। तो ध्यान रखेंगे इसको भी। और अभी हम आपका एक्सरसाइज शुरू कर रहे हैं। दिस इज एक्सरसाइज 1.2, ये NCERT है 9th क्लास का। और यहाँ पर पहला जो क्वेश्चन है ये है state whether the following statement are true और फॉल्स, जस्टिफाई योर आंसर। तो पहला वाला देखिए, क्वेश्चन नंबर 1 का पार्ट फर्स्ट क्या है, every irrational number is a real number. Every irrational number is a real number. आप देखिए जो रियल नंबर्स हैं ये दो टाइप के हैं, रैशनल और इरेशनल। तो यानी all rational are real, all irrational also real. तो सभी इरेशनल Number रियल Number होंगे। यस, ये आपका ट्रू स्टेटमेंट है। और सेकंड स्टेटमेंट देखते हैं, every point on number line, every point on a number line is of the form root m, where m is a natural number. तो आप देखेंगे यदि मैं यहाँ नंबर लाइन ड्रॉ करके आपको समझाऊं तो ये 0, ये 1 2 3 4, ये माइनस वन, ये माइनस टू, ये माइनस थ्री। तो यहाँ पर यदि हम कोई Number यहाँ ले लें तो ये माइनस वन और माइनस टू के बीच में आएगा और ये किसी भी नेचुरल Number का रूट नहीं होता, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर रूट एम की वैल्यू जो है क्या वो नेगेटिव आएगी? नहीं। और यदि नहीं आएगी तो ये आपका कैसा स्टेटमेंट हुआ? ये आपका फॉल्स, यानी Number लाइन पे every point is not in form of root m where m is natural number. तो वहाँ पे नेगेटिव Number भी हैं जो इसका कॉन्ट्रडिक्शन करते हैं। और आप तीसरा पार्ट देखिएगा, यहाँ बोलते हैं every real number is irrational, every real number is an irrational number. तो यहाँ पर हर रियल Number जो है इरेशनल Number होगा। आपका आंसर आ चुका होगा कि जो रियल Number है दो टाइप के होते हैं, रैशनल और इरेशनल। तो जो पी बाई क्यू की फॉर्म में नहीं लिखे जा सकते वो आपके इरेशनल हैं, बट जो पी बाई क्यू की फॉर्म में होते हैं वे भी तो रियल Number होते हैं। तो ये आपका फॉल्स स्टेटमेंट हुआ। तो यहाँ पर आप देखेंगे आपके थ्री पार्ट थे पहले क्वेश्चन में, first one is true, second is false and third is also false. And now we will proceed to the second question of your exercise 1.2। और यहाँ पर आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर 2 में उन्होंने दिया है are the square root of all positive integers irrational? If not, give an example of a square root of number that is a rational number. तो हम पहले पॉजिटिव इंटीजर देख लेते हैं Number लाइन पे, 0 1 2 3 4 5 6 माइनस 1 माइनस 2 माइनस 3। अब देखो उन्होंने क्या बोला, are the square root of all positive integer, यानी हम नेगेटिव की बात नहीं कर रहे हैं, इन्हें छोड़ दीजिएगा, हम इनकी बात कर रहे हैं, पॉजिटिव इंटीजर्स की बात कर रहे हैं। और यहाँ पर उन्होंने बोला है कि जो ऑल पॉजिटिव इंटीजर्स इरेशनल, तो क्या सभी पॉजिटिव इंटीजर का जो स्क्वायर रूट होगा वो इरेशनल होगा? पहले तो रूट वन को चेक कर लो, फिर रूट टू को कर लो, फिर रूट थ्री को कर लो, फिर रूट फोर को कर लो, रूट फाइव को कर लो। तो यहाँ पर देखिए ये कितना आएगा, दिस इज 1, तो रूट वन इक्वल टू 1 कैसा है, रैशनल। फिर इसके बाद रूट टू इरेशनल, फिर उसके बाद चेक करेंगे रूट थ्री इरेशनल, उसके बाद आप देखेंगे रूट फोर, और रूट फोर की वैल्यू कितनी होती है, रूट फोर की वैल्यू कितनी होती है, root four equal to two, और टू क्या है, रैशनल, टू तो रैशनल है बिकॉज हम टू को टू बाई वन लिख सकते हैं। तो इस तरह से आप देखेंगे कि ये आपका क्या पूछा था, are the square root of all positive integer irrational, तो ये सभी इरेशनल नहीं हैं, यहाँ बीच बीच में रैशनल भी आते जाएँगे। ऐसे जब आप आगे बढ़ेंगे तो रूट फाइव तो इरेशनल होगा, लेकिन आगे जाके रूट नाइन भी आएगा आपके लिए, तो दैट इज़ थ्री, और वो फिर से रैशनल होगा। तो इस तरह से आप चेक करेंगे कि ये सभी पॉजिटिव इंटीजर के स्क्वायर रूट जो हैं वे इरेशनल नहीं होते। So no, it is not true, तो ऐसा नहीं है, ये आप कंक्लूड करेंगे। और इसका आप थर्ड पार्ट देखें, थर्ड क्वेश्चन देखेंगे, show how root five can be represented on the number line. तो यहाँ पर हम लोग one unit, you can take five centimetre equal to one unit, तो यहाँ पर जीरो और ये आपका नंबर लाइन पर आप देखेंगे यहाँ पर हमने वन लिया हुआ है, तो यहाँ पर वन यूनिट डिस्टेंस लिया और अब यहाँ पर आप नाइन्टी डिग्री एंगल लेंगे और वन यूनिट डिस्टेंस यहाँ लेंगे, और जब वन यूनिट डिस्टेंस यहाँ लेंगे नाइन्टी डिग्री पर, तो ये जो ये डिस्टेंस है इसकी वैल्यू कितनी होगी, ये वैल्यू होगी वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर। ये मान लो ये वैल्यू आपकी एक्स आई, तो एक्स का square equal to Pythagoras theorem लगाएँगे, one square plus one square that's equal to one plus one that's equal to two, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, रूट टू, तो ये वैल्यू आ गई आपकी यहाँ पर रूट टू। इसी तरह यदि मैं इसको ए, ए नाम देता हूँ, अब आप देखेंगे यदि यहाँ पर ये पॉइंट आपका क्या था ओ, इस पॉइंट को मैं कैपिटल ए नाम देता हूँ, इस पॉइंट को कैपिटल बी नाम देता हूँ। अब यहाँ से फिर से आप वन यूनिट, ये वन था, ये वन था, अब यहाँ पर भी वन है, फिर से आप वन यूनिट का लाइन सेगमेंट लेंगे नाइन्टी डिग्री पे, तो अब यहाँ से ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, तो आपको मालूम है इसके लिए क्या लेंगे, ये O B square plus O C square हो जाएगा। तो अगेन इसको हमने ए ले लिया था, अब हम बी लेंगे तो अगेन जो बी है that will be equal to, ऊपर लिखते हैं अच्छे समझ में आएगा। तो यहाँ पर जो बी है बी स्क्वायर इक्वल टू ये आएगा root two square plus one square, Pythagoras theorem लगाई हमने फिर से इसमें, और ये वैल्यू कितनी आ जाएगी भाई, ये आएगी two plus one equal to three, this is B square. तो बी की वैल्यू कितनी आ गई, बी इक्वल टू आएगा रूट थ्री, तो बी इक्वल टू आया आपका यहाँ पर रूट थ्री। और अब आप फिर से यहाँ पर 90 डिग्री लेंगे और वन यूनिट का डिस्टेंस लेंगे, इस वन यूनिट का लाइन सेगमेंट खींचेंगे और यहाँ से फिर मानो ये पॉइंट डी है, फिर से ओ को मिलाएंगे तो it will equal to root three square, so it is C. तो सी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये कैपिटल सी है, ध्यान रखेंगे। तो सी की वैल्यू कितनी होगी, ट्रायंगल कौन सा होगा, ओ सी डी में देखेंगे, यहाँ पर रूट थ्री का स्क्वायर प्लस वन का square that equal to three plus one equal to four, और सी की वैल्यू होगी फोर का root that equal to two, तो ये वैल्यू टू आ गई। तो हमें कितना लाना था, रूट फाइव, तो इस तरह बढ़ते जाएंगे। अगेन फिर हम यहाँ पर एक यूनिट और आगे बढ़ा देंगे और यहाँ पॉइंट ई आ जाएगा आपका, और फिर इसको हम यहाँ जोड़ेंगे, इसे ज्वाइन करने पर ये पॉइंट ई आ गया, और यहाँ पर डी डिस्टेंस कैसे निकालेंगे, मानो ये डिस्टेंस डी है, किस ट्रायंगल में, right triangle O D E में पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे again in right triangle O D E, तो डी स्क्वायर क्या करेंगे यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम, हर बार हम पाइथागोरस थ्योरम लगाते हुए आ रहे हैं। तो D square equal to two square two square plus ये कितना है one, one square that's equal to four plus one equal to five, तो डी की वैल्यू आ गई रूट फाइव। और इस तरह से आप रूट सिक्स को निकाल सकते हैं, फिर आगे रूट सेवन रूट एट ऐसे निकाल सकते हैं। अब क्या करेंगे, यहाँ पर कंपास रखेंगे और कंपास यहाँ पर रखने के बाद ये डिस्टेंस आप कंपास में लेंगे और यहाँ से एक आर्क लगाएंगे, और ये जो ये पॉइंट आएगा आपके नंबर लाइन पर, ये रूट फाइव होगा, यानी जो ओ पी होगा, ओ पी। तो आप देखेंगे ये रूट फाइव है, तो ये नंबर लाइन है आपके, ये वन है, ये टू है, आप देखेंगे ये टू से बड़ा नंबर है, ये टू से बड़ा नंबर है क्योंकि टू तो ये हो गया था यहाँ पर, उससे फिर ये हाइपोटेनस है तो टू से ज़्यादा होगी इसकी वैल्यू, और ये रूट फाइव वैल्यू आ गई। तो इस तरह से आप किसी भी नंबर के लिए रूट की फॉर्म में भी पोजीशन बता सकते हैं कि नंबर लाइन पर कहाँ लाई करता है। ये आपको क्लासरूम एक्टिविटी दी है, उन्होंने यहाँ पर एक पेपर सीट के लिए बोला है और वो ये कह रहे हैं कि बिल्कुल इसी तरह से बनाइएगा और यहाँ पर P one, P two, P three point लेते जाइएगा और इस तरह से root two, root three, root four की वैल्यू बताइएगा। तो बिल्कुल इसी को आपको पेपर कटिंग करना है, बिल्कुल इसी तरह पेपर पर बना लीजिएगा, फिर इसको कट कर लीजिएगा और ये लाइन ड्रॉ कर लीजिएगा, उससे आपका क्लासरूम एक्टिविटी हो जाएगी। So it was your exercise, hope आपने एंजॉय किया होगा।